क्लास बारह वाले विद्यार्थी यदि चाहते हैं कि वो सारे Objective प्रश्नों का हल कर पाए इंग्लिश में, यानी इंग्लिश के Objective का तोड़ लेकर आऊँ। देखिए इंग्लिश में जो आपका चैप्टर पड़ता है एक प्रोज सेक्शन है, दूसरा का पोएट्री सेक्शन होता है, यानी प्रत्येक चैप्टर का चैप्टर वाइज जो इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके आते हैं वो सारे प्रश्नों का मैं यहाँ पर सॉल्व लेकर आ गया हूँ। देखिए जैसे पहला chapter Indian civilization and culture, तो इस चैप्टर से कौन कौन प्रश्न आपके आते हैं उन सभी का डिस्कस मैं इस वीडियो में करूंगा, ठीक है। और मैं गारंटी देता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आप सारे इंग्लिश में Objective प्रश्नों को हल कर पाएंगे, यानी एक भी आपका Objective नहीं छूटने वाला है। भले जितना नंबर का इंग्लिश में Objective का एग्जाम होता है, बशर्ते इस वीडियो को आप पूरा वॉच, वॉच कर लीजिए, आपका एक भी Objective नहीं छूटेगा, एकदम 120% गारंटी के साथ कहूंगा मैं, ठीक है। देखिए पूरे चैप्टर वाइज मैं इंपॉर्टेंट प्रश्न करता हूं। आपके इंग्लिश में क्या करता है कि इंग्लिश में जो लेखक लेखिका का नाम होता है, लेखक का जन्म उनम, उनका मृत्यु, आज चैप्टर कुछ मुख्य बातों की क्या करता है, Objective प्रश्न में चर्चा करता है। तो इस वीडियो को यदि आप पूरा देख लेते हैं ना तो एग्जाम में आपका एक भी Objective प्रश्न नहीं छूटेगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। देखिए सबसे पहले प्रोज सेक्शन में पहला चैप्टर आता है इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर। तो इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर का मतलब हो गया भारतीय सभ्यता और संस्कृति। इंडियन मतलब भारतीय, कल्चर मतलब सभ्यता और एंड मतलब और कल्चर मतलब संस्कृति, यानी भारतीय सभ्यता और संस्कृति। यानी इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर का लेखक कौन है, तो यहाँ पर लिख दिया ऑथर। ऑथर का मतलब होगा लेखक। लेखक कौन है, एम के गांधी। एम के गांधी का मतलब होता है मोहनदास करमचंद गांधी, यानी शॉर्ट, शॉर्ट में इसको बोल सकते हैं महात्मा गांधी। यानी इंडियन सिविलाइजेशन कल्चर का लेखक कौन है, महात्मा गांधी। जो वीडियो मैं ये बना रहा हूं Objective का चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट छटा गया है, देखिए इस वीडियो को देख लेंगे ना तो एक भी Objective नहीं छूटेगा। लेकिन बात यहाँ पर है कि पूरे चैप्टर का याद होना चाहिए, हर चैप्टर से जो इंपॉर्टेंट आपका Objective करता है वो उनकी चर्चा मैं किया हूँ। देखिए तो इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर का ऑथर, ऑथर मतलब लेखक कौन है, एम के गांधी। उसके बाद बॉर्न, बॉर्न मतलब होता है जन्म, यानी महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था, दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को। कई बार प्रश्न करता है गांधी जी का जन्म कब हुआ था, अठारह सौ उनहत्तर को मानेंगे। आप पूछता है कि गांधी जयंती कब मनाते हैं, तो दो अक्टूबर को मनाते हैं जब उनका जन्म हुआ था। और उसका डेथ, डेथ का मतलब मृत्यु, यानी गांधी जी का, एम के गांधी का मृत्यु कब हुआ था, तीस जनवरी को, यानी तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को लिखिए, ठीक है ना, तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को गांधी जी की मृत्यु कब हुआ था, तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को। कई बार यह भी प्रश्न करता है कि अहिंसा दिवस, नॉन वायलेंस डे कब मनाते हैं, तो अहिंसा दिवस तीस जनवरी को ही मनाते हैं क्योंकि उसी दिन गांधी जी की मृत्यु हुई थी, ठीक है ना। नाथूराम गोडसे गांधी जी को मार दिया था। यंग इंडिया चाहे माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रथ, ये जो दो, दोनों लिखा गया किताब है इसके लेखक कौन है, महात्मा गांधी। एक बार नहीं कई बार एग्जाम में Objective प्रश्न किया है, क्या किया है, कई बार Objective प्रश्न ये किया है कि यंग इंडिया के संपादक या राइटर कौन है, तो Mahatma Gandhi. My experiment with truth के राइटर कौन है, लेखक कौन है, तो महात्मा गांधी। ये दोनों किताब यंग इंडिया और माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रथ के लेखक कौन है, महात्मा गांधी है। उसके बाद देखिए गांधी जी इंडियन पॉलिटिक्स में कब उन्नीस सौ पंद्रह से उन्नीस सौ अड़तालीस तक रहे थे। वो इंडियन पॉलिटिक्स में यानी भारतीय राजनीति में वो कब तक, कब, कब से कब थे, तो उन्नीस सौ पंद्रह से लेकर उन्नीस सौ अड़तालीस में रहे, अड़तालीस में इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। उसके बाद you V A Pons, V A Pons मतलब गांधी जी का सबसे हथियार, वी ए पॉन्स मतलब होता है हथियार, तो गांधी जी का मुख्य हथियार क्या था, Truth and non violence, truth मतलब सत्य और अहिंसा जो था ना, सत्य और अहिंसा का नारा इनका सबसे बड़ा हथियार था। गांधी जी को हम लोग नेशन फादर भी कहते हैं। कौन सा फादर? नेशन फादर यानी राष्ट्रपिता कहते हैं उनको, बापू के भी नाम से जानते हैं। अगर प्रश्न कर दिया नेशन फादर कौन? महात्मा गांधी। बापू कौन? महात्मा गांधी। तो ये पहला चैप्टर से इंपॉर्टेंट प्रश्न यही करेगा कि इंडियन सिविलाइजेशन कल्चर का लेखक कौन? महात्मा गांधी। इनका जन्म कब हुआ था पूछ सकता है, तो 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को पूछेगा। गांधी जयंती कब मनाते हैं? 2 अक्टूबर को। इनका डेथ कब हुआ था, मृत्यु कब हुआ था? 30 जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को। अहिंसा दिवस कब मनाते हैं? 30 जनवरी को। यंग इंडिया चाहे माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रथ के लेखक कौन है? तो यंग इंडिया और माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रथ के लेखक भी कौन है? महात्मा गांधी है। आ, इंडियन एंड इंडियन पॉलिटिक्स में महात्मा गांधी कब से कब तक रहे थे? तो 1915 से लेकर 1948 तक ही रहे थे। वी ए पॉन्स यानी गांधी जी का मुख्य हथियार क्या था? ट्रथ एंड नॉन वायलेंस यानी सत्य और अहिंसा। नॉन वायलेंस का मतलब होता है अहिंसा, वायलेंस का मतलब होता है सिर्फ हिंसा, ठीक है। तो गांधी जी का मुख्य हथियार था ट्रथ एंड नॉन वायलेंस। तो पहला चैप्टर में इतना ही इंपॉर्टेंट Objective आपसे करने वाला एग्जाम में, ठीक है। अब दूसरा चैप्टर में आता लाइन से प्रत्येक चैप्टर का इंपॉर्टेंट प्रश्न छाटा गया है, प्रत्येक चैप्टर वाइज। देखिए दूसरा है, आप पूरा याद कर लीजिएगा, ठीक है। दूसरा है आपका भारत is my home. तो भारत is my home के लेखक कौन? ऑथर मतलब लेखक डॉक्टर जाकिर हुसैन है, ठीक है। ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया यानी भारत के राष्ट्रपति बने थे उन्नीस सौ सड़सठ में। कई बार प्रश्न करता है कि डॉक्टर जाकिर हुसैन भारत के राष्ट्रपति कब बने थे? तो उन्नीस सौ सड़सठ, ठीक है ना। उसके बाद प्रेसिडेंटल स्पीच ये उन्नीस सौ सड़सठ में दिए थे, यानी राष्ट्रपति जब बने थे तो टेक और टेक मतलब शपथ, शपथ लेते हुए ये क्या किए थे? भारतीय स्पीच यानी राष्ट्रपति राष्ट्रपति शपथ ग्रहण, ग्रहण करते हुए इन्होंने स्पीच दिया था उन्नीस सौ सड़सठ में। कई बार प्रश्न करता है कि प्रेसिडेंटल स्पीच कब दिए थे डॉक्टर जाकिर हुसैन? तो उन्नीस सौ सड़सठ में। क्या करते हो? टेक और टेक और मतलब शपथ लेते हुए, कसम खाते हुए कि मैं ईमानदारी से भावपूर्वक एकदम भारत की सेवा करूंगा, यही कहेंगे। बॉर्न, इनका जन्म कहाँ हुआ था? हैदराबाद के अठारह सौ संतानवे में हुआ था। डॉक्टर जाकिर हुसैन का जन्म कब हुआ था? हैदराबाद के अठारह सौ संतानवे में। अगर पूछ सकता है कि डॉक्टर जाकिर हुसैन का जन्म कब हुआ था? हैदराबाद में हुआ था, ठीक है ना। ये अठारह सौ संतानवे में इनका जन्म हुआ था। तो ये दूसरे चैप्टर की मुख्य बातें हैं। तीसरा चैप्टर में आता है क्योंकि प्रोज और पोएट्री तीनों, इसमें दोनों को हल करेंगे। देखिए तीसरा चैप्टर आपका पड़ता है पिंच ऑफ स्नफ। पूछेगा pinch of snuff is written by dot dot, यानी ये पिंच ऑफ स्नफ के लेखक कौन है? ऑथर, ऑथर मतलब लेखक, तो इसके लेखक मनोहर, मनोहर मालगोंकर, ठीक है, याद कर लीजिएगा। इनका जन्म उन्नीस सौ तेरह में हुआ था मनोहर मालगोंकर का। ये क्या थे? फेमस नॉवलिस्ट थे और शॉर्ट स्टोरी राइटर थे, ठीक है। ये क्या थे? फेमस नॉवलिस्ट और शॉर्ट स्टोरी राइटर थे। ये जो a pinch of snuff chapter पढ़ना है, ये क्या शॉर्ट स्टोरी यानी छोटी सी कहानी है, ठीक है ना। पूछेगा ए पिंच ऑफ स्नफ क्या है? एक छोटी कहानी है, ठीक है। तो ये क्या क्या थे? ये मनोहर मालगोंकर क्या क्या थे? फेमस नॉवलिस्ट थे और शॉर्ट स्टोरी राइटर थे। कई बार प्रश्न करता भी मनोहर मालगोंकर क्या थे, अगर ऑप्शन फेमस नॉवलिस्ट होगा तो फेमस नॉवलिस्ट मारेंगे, ऑप्शन में शॉर्ट स्टोरी राइटर थे तो शॉर्ट स्टोरी राइटर आप मार देंगे, जो दिया रहेगा ऑप्शन वही मारेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए इनका कुछ लिखा गया किताब है ए बेंड इन गंगेज, इसके भी लेखक कौन है? मनोहर मालगोंकर। डिस्टेंट ड्रम, इसके भी लेखक कौन है? मनोहर मालगोंकर। बॉम्बे बिवेयर, इसके भी लेखक कौन है? मनोहर मालगोंकर। यानी तीन गो इनका फेमस किताब जो एग्जाम में करता है कि a bend in, a bend in Ganges is written by dot dot, यानी ए बेंड इन गंगे के लेखक कौन, डिस्टेंट ड्रम के लेखक कौन, बॉम्बे We were के लेखक कौन, तो सबके लेखक है मनोहर मालगांवकर। इस चैप्टर में जो पिंच ऑफ स्नफ, इसका हिंदी होता है एक चुटकी सूंघ, ठीक है। इस चैप्टर में नानू काका की चर्चा किया गया है। नानू काका जो है ना लेखक के घर आते हैं कुछ दिन रहने के लिए, कुछ मंत्री से मिलना होता है। इस चैप्टर को पढ़िएगा तब वो पता चलेगा। बस इसमें जो इंपॉर्टेंट प्रश्न करता है वो यही करेगा कि नानू काका किस चैप्टर से संबंधित है, पिंच ऑफ स्नफ से, याद रखिएगा। ये तीसरा चैप्टर की मुख्य बातें हैं। अब जैसे अगला चैप्टर आते हैं, ठीक है ना, ये तीसरा चैप्टर होगा। अब चौथा चैप्टर देखते हैं। चौथा चैप्टर से आपका आई हैव ए ड्रीम, चौथे चैप्टर का नाम है आई हैव ए ड्रीम. चौथा चैप्टर में कौन कौन इंपॉर्टेंट प्रश्न है उसको देखिए। देखिए चौथा चैप्टर है आई हैव ए ड्रीम, जिसके लेखक ऑथर मतलब कौन है, मार्टिन लूथर किंग जूनियर है, ठीक है। इनका जन्म उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। ये क्या थे, इनको नोबेल प्राइज मिला था उन्नीस सौ चौंसठ में, ठीक है। ये स्पीच दिए थे, यानी ये स्पीच ये कहाँ दिए थे, अमेरिका में दिए थे, लिंकन मेमोरियल मेमोरियल में दिए थे। अट्ठाईस अगस्त उन्नीस सौ तिरसठ को ये क्या किए थे, स्पीच दिए थे। देखिए मार्टिन लूथर किंग जूनियर रंग भेद के प्रति क्या किए थे, ये अपना भाषण दिए थे, यानी काले गोरे का भेद चलता था अमेरिका में, ठीक है। तो ये स्पीच कब दिए थे प्रश्न करता है, तो अट्ठाईस अगस्त उन्नीस सौ तिरसठ को कहाँ दिए थे, तो लिंकन मेमोरियल हॉल में दिए थे, ठीक है। ये कहाँ पड़ता है, अमेरिका में। इस अगला, उसके बाद अगला है स्ट्रेंथ टू लव, इनका लिखे इस, इस, जो ये किताब है, ये किताब है, ठीक है ना, स्ट्रेंथ टू लव, इसके लेखक कौन, मार्टिन लूथर किंग जूनियर। कब लिखा गया था, उन्नीस सौ तिरपन में। स्ट्राइड टुवर्ड फ्रीडम, इसका भी लेखक कौन, मार्टिन लूथर किंग जूनियर है। तो ठीक है, ये सब चीजें आप याद रख लीजिएगा कि इनका जन्म कब हुआ था, ये ड्रीम के लेखक कौन है, इनको नोबेल प्राइज कब मिला था, ये स्पीच कब दिए थे, कहाँ स्पीच दिए थे, स्ट्रेंथ टू लव किनका लिए रचना है, स्ट्राइड टुवर्ड फ्रीडम किनकी रचना है, तो सभी इन्हीं की रचना है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, पांचवा प्रश्न, थोड़ा सा स्पीड में चलेंगे क्योंकि अभी बहुत सारे चैप्टर की चर्चा करना है। Ideas that have help mankind, ये जो पांचवा चैप्टर है इसके राइटर या लेखक या ऑथर कौन है, तो बर्ट्रेंड रसेल है। इनका बर्ट्रेंड रसेल का जन्म कब हुआ था, अठारह सौ बहत्तर में। ये क्या क्या थे बर्ट्रेंड रसेल, तो ब्रिटिश फिलोसफर थे, हिस्टोरियन थे और मैथमेटिशियन थे। कई बार प्रश्न करता है कि बर्ट्रेंड रसेल क्या थे, ऑप्शन मैथमेटिशियन होगा तो मैथमेटिशियन मानेंगे। जब भी ऑप्शन देगा तो तीनों एक साथ नहीं देगा, एक ही कोई ऑप्शन देगा। तो बर्ट्रेंड रसेल थे ब्रिटिश फिलोसफर, हिस्टोरियन और मैथमेटिशियन थे, ठीक है। इनको नोबेल प्राइज उन्नीस सौ पचास में मिला था। और ये जो चैप्टर है ideas that have help mankind, ये क्या है, तो इसे है, इसे मतलब क्या निबंध, ठीक है। और उसके बाद हिस्ट्री ऑफ वेस्टर्न फिलोसफी, ये किनकी रचना है, तो इन्हीं की बर्ट्रेंड रसेल की है। मैरिज एंड मोरल, ये भी किनकी रचना है, तो बर्ट्रेंड रसेल की ही रचना है। तो याद रखिएगा ये सब प्रश्न आपसे करने वाला है, ठीक है। यही सब प्रश्न करेगा, प्रत्येक चैप्टर से जो इंपॉर्टेंट प्रश्न करता है ना <clears throat> उसकी मैं चर्चा कर दे रहा हूँ। छठा चैप्टर आइए, छठा चैप्टर्स का नाम है द आर्टिस्ट. क्या नाम है, द आर्टिस्ट. देखिए द आर्टिस्ट, द आर्टिस्ट के लेखक कौन, ऑथर कौन है, शिगा नोया। इनका जन्म अठारह सौ तिरासी में हुआ था, इनका डेथ मृत्यु उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। ये क्या कहते हैं, ये जापानी शॉर्ट स्टोरी राइटर थे। ये कब, किस शताब्दी के राइटर थे, ट्वेंटी सेंचुरी मतलब बीसवीं शताब्दी के ये फेमस राइटर थे। कहाँ, तो पूछेगा शिगा नोया क्या थे, जापानी शॉर्ट स्टोरी राइटर थे, ठीक है। उसके बाद देखिए द आर्टिस्ट चैप्टर पढ़िएगा तो इसमें सेबई नामक एक लड़का की चर्चा किया गया था। प्रश्न कई बार करता है कि सेबई नामक लड़का की चर्चा किस चैप्टर में किया गया, द आर्टिस्ट में, ठीक है। तो जो इंपॉर्टेंट प्रश्न वो सब मैं छाट दिया हूं, ठीक है। अगला सातवां चैप्टर देखिए, a child is born. A child is born के लेखक है जर्मेन गिरी, ठीक है ना। ऑथर मतलब लेखक, इसके लेखक कौन है, जर्मेन गिरी। इनका जन्म उन्नीस सौ उनचालीस के ऑस्ट्रेलिया में हुआ था, ठीक है। ये क्या थे, फेमस फेमिनिस्ट राइटर थे। ये चैप्टर जो है ना एक इसे है, ए चाइल्ड इज बॉर्न क्या एक निबंध मतलब इसे है। उसके बाद इनका कुछ रचना भी है, जैसे the the फीमेल इनच, उसका sex and sex and destiny, the politics of human fertility और द चेंज, ये चारों पांचों किताब किन की रचना है? जर्मेन ग्रीर का, ठीक है। तो ये रहा सातवां चैप्टर। अब आठवां देखते हैं। सभी का स्क्रीनशॉट ले लेके आप इनका क्या करेंगे, याद कर लेंगे, चाहे कॉपी में नोट्स बनाते चलेगा, क्योंकि यही सब आपके इंग्लिश में Objective आने वाले हैं। प्रत्येक चैप्टर से इंपॉर्टेंट Objective छटवा दिया हूँ। How free is the press, इसके ऑथर लेखक कौन है? डोरोथी एल सेयर्स। इनका जन्म अठारह सौ तिरानवे में हुआ था, डेथ मृत्यु उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था। ये उन्नीस सौ पंद्रह में इनको ये क्या कहते हैं, ग्रेजुएट ऑफ ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी। इसका मतलब हुआ कि उन्नीस सौ पंद्रह में ये ग्रेजुएशन कंप्लीट किए थे। कौन सा यूनिवर्सिटी से? तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से क्या किए थे, अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किए थे। उसको दिन का कुछ लिखा गया किताब भी है किन का, तो डोरोथी एल सेयर्स का, clouds to clouds of witness witness unnatural death and nine tailors चाहे गुड्डी नाइट, ये सब किन की रचना है? तो इन्हीं की डोरोथी एल सेयर्स की रचना है। और ये जो चैप्टर्स पढ़ना how free the press, ये क्या एक इसे है, इसे मतलब ये एक निबंध है। अगला चैप्टर देखिए नौवा चैप्टर, ठीक है, ये अभी prose सेक्शन में ही चला, prose सेक्शन में करीबन ग्यारह गो चैप्टर्स आपको जानने हैं। तो अगला चैप्टर नौवा देखते हैं, उसका नाम है द अर्थ। द अर्थ मतलब पृथ्वी, और द अर्थ के लेखक कौन है, ऑथर कौन है? एच ई बेट्स है। इनका जन्म उन्नीस सौ पाँच के कहाँ हुआ था? इंग्लैंड में हुआ था। इनका डेथ मतलब मृत्यु उन्नीस सौ चौहत्तर में, उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ था। ये क्या थे? शॉर्ट स्टोरी राइटर थे और उसका जर्नलिस्ट, जर्नलिस्ट मतलब पत्रकार भी थे, ठीक है। इनको प्रथम नोबेल कब मिला था? इक्कीस साल के उम्र में मिला था, यानी फर्स्ट नोबेल प्राइज इनको मिला था इक्कीस साल के उम्र में। उसके बाद ये क्या क्या ये क्या था देखिए, पहले तो इस चैप्टर में, द अर्थ चैप्टर में, इसमें जॉनसन नाम का एक पिता है और उसका बेटा का नाम है बेंजी। ये क्या है? सोन है। कई बार प्रश्न करता है कि जॉनसन किस चैप्टर का पात्र है, तो द अर्थ का। पूछेगा बेंजी किस चैप्टर का पात्र है, द अर्थ का है। देखो इसमें कि जो है ना, जॉनसन एक फार्मर किसान है और ये बेंजी का पिता भी है, तो बेंजी सन हो गया, तो लिख देगा। पूछेगा प्रश्न कि जॉनसन किस चैप्टर का पात्र, द अर्थ का, बेंजी किस चैप्टर का पात्र, द अर्थ का। उसके बाद एच ई बेट्स का कुछ लिखा गया किताब है द पर्पल प्लेन, ये कब उन्नीस सौ सैंतालीस में लिखा गया। द स्कारलेट एसवर्ड, ये उन्नीस सौ इक्यावन में इनके द्वारा लिखा गया। The darling birds of May, ये उन्नीस सौ अंठावन में लिखा गया। तो ये सब तीनों किताब किन की रचना है? एच ई बेट्स की ही रचना है, ठीक है। अगला दसवां चैप्टर देख लेते हैं। दसवें चैप्टर्स का नाम है Indian Trove a traveller's eye. इसके ऑथर कौन है? तो पियरल एस बक है, ठीक है। इनका जन्म अठारह सौ बानवे के चाइना में हुआ था, इनका मृत्यु उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ था। इन्हें नोबेल प्राइज कब मिला था? उन्नीस सौ अड़तीस में। और इसके बाद द गॉड्स अर्थ, ये किन की रचना है? तो पियरल एस बक की ही रचना है, ठीक है। तो इस तरह से दसवां चैप्टर भी आपका कंप्लीट हो गया prose सेक्शन का। अगला ग्यारहवां चैप्टर हम लोग देखते हैं और समझते हैं। देखिए ग्यारहवें चैप्टर्स क्या है? ग्यारहवां चैप्टर है a marriage proposal. A marriage proposal के लेखक है एंटोन चेखव। इनका जन्म अठारह सौ साठ के रसिया में हुआ था। ये क्या थे? ड्रामाटिस्ट और शॉर्ट स्टोरी राइटर थे। ये पेशे से बोला डॉक्टर, डॉक्टर बाय प्रोफेशन, यानी ये पेशे से क्या थे? डॉक्टर भी थे। उसके बाद ये चैप्टर जो ए मैरिज प्रपोजल है, ये क्या है? एक कॉमेडी है। ये क्या है? कॉमेडी है। कई बार प्रश्न करता है कि मैरिज मैरिज प्रपोजल क्या था, एक कॉमेडी है। उसके बाद इनकी कुछ रचनाएं भी एंटोन चेखव की, Uncle Vanya, the three sisters, the cherry orchard, ये सब किनकी रचना है, तो एंटोन चेखव की। कई बार एग्जाम में प्रश्न कर दे द चेरी ऑर्चर्ड के लेखक कौन है, एंटोन चेखव, ठीक है। तो इस तरह से ग्यारह गो चैप्टर आपका प्रोज सेक्शन का कंप्लीट हो गया। अब आते हैं पोएट्री सेक्शन का चर्चा करते हैं। पोएट्री सेक्शन देखिए, पोएट्री सेक्शन में आपके लगभग दस गो चैप्टर्स पढ़ने हैं, जिसमें पहला चैप्टर पोएट्री मतलब कविता वाला चैप्टर्स, इसमें पहला चैप्टर है sweetest love I do not गोई। देखिए sweetest love I do not गोई के ऑथर मतलब लेखक जॉन डोनी है। ये किस शताब्दी के कवि है, तो सोलहवीं यानी सोलह, सोलह, अ, सो, अ, अ, आपका सिक्सटीन सेंचुरी यानी सोलहवीं शताब्दी के कवि है। इनका जन्म उन्नीस सौ बहत्तर के कहाँ हुआ था, लंदन में। इनकी मृत्यु सोलह सौ इकतीस में हुआ था। बस इस चैप्टर से यही Objective प्रश्न करने वाला है। अगला चैप्टर देखते हैं सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ। देखिए सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ के लेखक ऑथर कौन है, वाल्ट विटमैन है। इनका जन्म अठारह सौ उन्नीस के अमेरिका में हुआ था। इनका मृत्यु उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। और इनका लिखा गया एक फेमस किताब है लीव्स ऑफ ग्रास, ये कब लिखा गया था, अठारह सौ इक्यासी में। इसके भी लेखक कौन है, वाल्ट विटमैन है, ठीक है। अगला तीसरा चैप्टर देखते हैं, थोड़ा सा वीडियो लंबा हो जाएगा इसी कारण से स्पीड में चले। आप इसका नोट्स बना के सारे Objective को याद कर लीजिएगा, क्योंकि यही सब एग्जाम में Objective प्रश्न करने वाला आपसे और कोई अलग प्रश्न नहीं करेगा, ठीक है। तीसरा चैप्टर है now the leaves are falling fast, ठीक है ना, ये पोएट्री सेक्शन का तीसरा चैप्टर है now the leaves are falling fast. इसके लेखक ऑथर कौन है, तो डब्ल्यू एच ऑडेन है। इनका जन्म उन्नीस सौ सात में हुआ था, इनका मृत्यु उन्नीस सौ तिहत्तर में हो गया था। इन देखिए, इन्हें देखिए पुल, अ, पुलित्जर प्राइज मिला था उन्नीस सौ अड़तालीस में। कई बार प्रश्न करता है कि डब्ल्यू एच ऑडेन को पुलित्जर प्राइज कब मिला था, उन्नीस सौ अड़तालीस में, और किस किताब पर मिला था, इन्हें पुलित्जर प्राइज किस किताब पर मिला था, तो the age of anxiety, anxiety किताब पर मिला था। द एज ऑफ एंग्जाइटी किताब पर इन्हें कौन सा पुलित्जर प्राइज मिला था, कब मिला था, उन्नीस सौ अड़तालीस में। उसके बाद इनका कुछ लिखा गया किताब भी है, जैसे the orators, the dance, the dance of death, look stranger, the age, the age of extinguish, the shield of a child, ठीक है ना, ये ए चाइल्ड से ये सब किन की रचना आती है, डब्ल्यू एच ऑडेन की रचना। तो कई बार ये भी, ये भी प्रश्न आपसे एग्जाम में करने वाला है, ठीक है, कि इसके लेखक कौन है, उसके लेखक कौन है। अगला चौथा चैप्टर देखते हैं पोएट्री सेक्शन का। देखिए चौथा चैप्टर पोएट्री सेक्शन का, जिसका नाम है ओड टू ऑटम। क्या नाम है, ओड टू ऑटम। चौथे चैप्टर्स का नाम है ओड टू ऑटम, जिसका ऑथर मतलब लेखक कौन है, जॉन कीट्स है। इनका जन्म कब हुआ था, वो सत्रह सौ पंचानवे में, कहाँ, लंदन में हुआ था। इनका मृत्यु डेथ मतलब अठारह सौ इक्कीस में हुआ था। देखिए इनका कुछ लिखा गया किताब है, ये क्या विरगिल्स एनिड, विरगिल्स एनिड, चाहे lines in imitation of Spenser, Spenser. उसके बाद आ, ये, ये लगभग दो गो किताब किन की रचना है, इन्हीं की, जॉन कीट्स की ही रचना है, <clears throat> ठीक है। जैसे Virgil's Aeneid, lines in imitation of Spenser, ये सब किन की रचना है, जॉन कीट्स की है। ये क्या थे, ग्रेट लवर ऑफ नेचर, यानी ये प्रकृति के महान कवि थे, यानी ये समझिए प्रकृति प्रेमी थे। तो कई बार प्रश्न करता कि जॉन कीट्स क्या थे, तो वो क्या थे, नेचर के लवर थे, यानी प्रकृति प्रेमी थे, ठीक है। कई बार प्रश्न करता भी है। पांचवा देखिए प्रश्न पांचवा आपका क्या कर रहा है, पांचवा चैप्टर से।
पांचवा चैप्टर से एन इपिटाफ। एन इपिटाफ का मतलब होता है समाधि, एक समाधि, ठीक है। इसके लेखक कौन है? वाल्टर डीला मेयर है। एन इपिटाफ के लेखक वाल्टर डीला मेयर है। इनका बॉर्न बॉर्न मतलब जन्म अठारह सौ तिहत्तर के इंग्लैंड में हुआ था, इनका मृत्यु उन्नीस सौ छप्पन में हो गया था, ठीक है। बस इस चैप्टर से यही प्रश्न करेगा। छठा चैप्टर देखिए जिसका नाम है द सोल्जर। द सोल्जर के ऑथर्स मतलब लेखक कौन है? रिपर्ट ब्रुक है। इनका जन्म अठारह सौ सतासी के इंग्लैंड में हुआ था, इनकी मृत्यु उन्नीस सौ पंद्रह में हो गई थी, ठीक है। इस चैप्टर से भी इतना ही प्रश्न करता है, ज्यादा प्रश्न नहीं करता है। द सोल्जर में जो है ना सैनिक की चर्चा किया गया है। सातवां चैप्टर है मैकविटी the my mystery cat. My mystery cat मतलब हो गया एक रहस्यमयी बिल्ली है, ठीक है, जिसका नाम मैकविटी है। इसके लेखक ऑथर कौन है? टी एस इलियट है, ठीक है। उनका जन्म अमेरिका में हुआ था, यू एस ए। उसके बाद कुछ लिखा गया, इनका किताब भी है जैसे the Waste Land, Ash West Wednesday, उसके बाद फोर क्वा, क्वा, फोर क्वार्लेट्स, क्वार्टेट्स, क्वार्टेस्ट, ये किताब फोर क्वार्टेस्ट इन्हीं की रचना है, ठीक है। तो अगर पूछेगा द वेस्टलैंड के लेखक कौन है, T S Eliot. As Wednesday के लेखक कौन है, T S Eliot. Four quartets के लेखक कौन है, तो टी एस इलियट ही है, ठीक है। इस चैप्टर से यही प्रश्न करने वाला है। आठवां चैप्टर देखिए जिसका नाम है <clears throat> फायर ह्यूमन, फायर हाइमन, ठीक है। फायर हाइमन का ऑथर मतलब लेखक कौन है, कवि कौन है, के के एन दारूवाला है। इनका जन्म उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था। ये साहित्य अकादमी अवार्ड इन्हें उन्नीस सौ चौरासी में मिला था। इनका कुछ लिखा गया किताब भी है अंडर ओरिजन, जिसको, जिसकी रचना उन्नीस सौ सत्तर में ये किए थे। उसके बाद एप्रिसन इन अप्रैल उन्नीस सौ इकहत्तर में रचना किए थे। क्रॉसिंग ऑफ रिवर उन्नीस सौ छिहत्तर में इसकी रचना किए थे। तो इन सभी किताबों के लेखक कौन है, के के एन दारूवाला, दारूवाला, ठीक है। तो ये सब पोएट्री सेक्शन से आपका आठवां चैप्टर कंप्लीट हुआ। अब नौवां और दसवां देखते हैं और इस चैप्टर को एंड करते हैं, ठीक है। नौवां चैप्टर जिसका नाम है द, नौवां चैप्टर का नाम है स्नेक। देखिए स्नेक के जो ऑथर है, लेखक है, वो है डी एच लॉरेंस है, ठीक है। इनका जन्म अठारह सौ पचासी में, मृत्यु उन्नीस सौ तेईस में हुआ था। ये क्या क्या थे, तो नॉवलिस्ट थे, शॉर्ट स्टोरी राइटर थे और साथ में इसे इसेइस्ट थे। इसेइस्ट का मतलब निबंधकार भी थे ये, ठीक है। उसके बाद इनका लिखा गया कुछ किताब है द व्हाइट पिकअप, जिसकी रचना ये डी एच लॉरेंस जो है ना, इसकी रचना उन्नीस सौ इकहत्तर में किए थे। द ट्रेस प्रेशर उन्नीस सौ बारह में, उन्नीस सौ बारह में इसकी रचना किए थे। सॉरी ये उन्नीस सौ ग्यारह होगा, उन्नीस सौ ग्यारह में द व्हाइट पिकअप की रचना उन्नीस सौ ग्यारह में किए थे। द ट्रेस प्रेशर की रचना उन्नीस सौ बारह में किए थे और सन्स ऑफ लवर्स की रचना उन्नीस सौ तेरह में किए थे। इन तीनों किताब के लेखक कौन है, डी एच लॉरेंस है, ठीक है। इस चैप्टर से यही प्रश्न करने वाला है। अंतिम चैप्टर है प्योटी, प्योटी सेक्शन का, जिसका नाम दिया माई ग्रैंड्स मदर हाउस, ठीक है ना। तो माई ग्रैंड्स मदर हाउस के लेखक है कमला दास, ठीक है ना। ये इनका जन्म जो है ना इकतीस मार्च को उन्नीस सौ चौंतीस में हुआ था। ये क्या क्या थे, शॉर्ट स्टोरी राइटर थे ये, और क्या क्या रचना किए थे, कौन कौन सा किताब, तो समर इन कोलकाता उन्नीस सौ तिरसठ में ये लिखे थे। उसको सॉरेंस उन्नीस सौ चौंसठ में लिखे थे। द डिसेंडेंट्स उन्नीस सौ सड़सठ में लिखे थे। द ओल्ड प्ले हाउस, ये इनकी, ये किनकी रचना, कमला दास। ये चारों पांचों किताब किनकी रचना, कमला दास की है। तो इस तरह से आपका प्रोज सेक्शन और पोएट्री सेक्शन का प्रत्येक चैप्टर का इंपॉर्टेंट Objective मैंने कंप्लीट करा दिया। देखिए आपके इंग्लिश में Objective यही लेखक लेखिका का नाम, लेखक का जन्म कब हुआ था, मृत्यु कब हुआ था, उनका कौन कौन सा लिखा है किताब है, कहाँ उनका जन्म हुआ था, तो यही सब प्रश्न आपके एग्जाम में करता है। तो मैं आपसे यही कहूंगा कि इन सभी का नोट्स लिखकर, मतलब इन सभी को कॉपी में लिख कर बढ़िया से इन सभी को याद कर ले, और एक भी Objective आपका एग्जाम में नहीं छूटेगा, इसका हंड्रेड परसेंट गारंटी मैं लूंगा, ठीक है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करें ताकि सारे बच्चे इंग्लिश में सारे Objective को हल कर पाए।